पर वुमांगल मांगल लिये, शिवे सरवारत साधिके, शरन्ये त्रयमबके, गवरी नाराय नीनुमुस्टते, श्री गनिशायनमा, सिंग राशी के जातको राशी फल पंचांग में आपका स्वागत है, सिंग राशी वालो बुद्ध करने जा रहे हैं, राशी परिवर्तन दो जुलाई दो हजार बाईस को रवी योग से बुद्ध करेंगे अपनी ही राशी मिथुन में प्रवेश जिनका सभी राशियों पर अलग अलग प्रभाव देखने को मिलेगा, तो आज आपको हम राशी फल में सिंग राशी वालो विस्तार से बताएंगे कि बुद्ध क राशी परिवर्तन, आपके नौकरी, व्यापार, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, स्वास्त, सिक्षा किन शेतर में आपको लाव प्रदान करेंगे और कहां उनती का योग बन रहा है और किन बात में आपको विशेश सावधानी बरतने के आवश्यक्ता है इसके बा हर नई वीडियो की डूटिफिकेशन समय पर मिरें सिंग राशी वालों बहुती शुब सैयोग बने जा रहा है पूरे दिन रभी योग दो जुलाई दो हजार बाईस शनिवार के दिन रहेगा और सुबह नौ बच कर चालिस मिनट पर बुद्ध अपनी ही राशी मिथुन म प्रवेश करेंगे जहां पर उनकी युटी शुक्र के साथ होगी तो बुद्ध और शुक्र की युटी का प्रभाव सिंग राशी के जातकों के लिए सफलता का योग बना रहा है सिंग राशी वालों बहुती शुब मुरत है उस दिन रभी योग पूरे दिन रहेगा और अबिजीत मुरत सुबह 11 बचकर 57 मिर से लेकर दो पहर 12 बचकर 33 मिर तक रहेगा सिंग राशी वालों के लिए ये अवधी बहुती अनुकुल रहने वाला है नौकरी व्यपार में सफलता का योग बन रहा है वही सुख सांती और संपन्नता में व्रधी देखने को मिलेगी आय के नये श्रोत सिंग आशी वालों को मिलेंगे वहीं आर्थिक जीवन आपका सवरता हुआ नजर आएगा पैसो के कारन जो भी कारिय आपके अठके पड़े थे वह सभी पूरे होंगे सिंग आशी वाले जो नौकी करने वाले जातक है नई नौकी के आपको प्रिस्ताव मिल सकते हैं वही पदुनती के साथ साथ इंक्रिमेंट का योग भी बन रहा है और साथ में जो जातक सिंग आशी वाले रचनात्मक छेतर से जुड़े हैं उनको भी अच्छे अवसर अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए मिलेंगे बुद्ध देव की कृपा से यश और कीर्ती आपको मिलेगी मान सम्मान में विधी देखने को मिल सकता है सिंग आशी वालों के लिए समय बहुती अनकुल है आर्तिक उन्नती या अबधी लेकर आएगा वही पारिवाली के जीवन आपका सुक में रहेगा वैवाहिक जीवन खुशाल रहेगा आए के साधन बढ़ेंगे वही आए में विधी हो सकती है नौकरी की जो जातक तलाश कर रहे हैं उनको कोई शुब समाचार प्राप्त हो सकती है और निवेश के लिहाद से भी समय बहुती अनकुल रहने वाला है यदि आपने कहीं धर निवेश किया हुआ है तो निवेश आपको अच्छा लाब देगा अब आईए आपको हम बता दें कि बुद्ध को अपनी कुंडली में मजबूत करने के लिए क्या उपाय करें जिससे आपको लाब हो आप नियमत रूप से सिंगाशी वालों बजरंग बली की पूजा अवश्य करें और बुद्धवार के दिन आप ओम बुद्धाय नमह का 27 आइस बार जाप करेंगे तो इससे आपको लाब होगा आपके जीवन में सुक और समर्दी बढ़ेगा आज के लिए बस इतना ही हम आशा करते हैं कि आप अपने विचार अपने कमेंट समय लिक बेजिंगे और कमेंट में आप जै बजरंग बली ज़रूर लिखे इससे आप को लाब होगा आज के लिए बस इतना ही आप से विदा लेते हैं फिर मिलेंगे अगले राश्री फलकारिकरम में तब तक के लिए आग्या दे आपका दिन शुब हो जै श्री राम जै हनुमान